हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल soch Par Prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं maintenance केस पर। दोस्तों आ, कल एक क्वेरी आई थी जिसके आधार पर मैं वीडियो ला रहा हूं और ये क्वेरी कॉमन है because maintenance case के सभी के चलते हैं और सभी के साथ ये चीज़ें भी हो सकती हैं, स्पेशली तब जब आपका शहर दूसरा होता है और आप दूसरे शहर में maintenance केस के लिए जा रहे होते हैं। तो ऐसे में कई बार प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, आपको दिक्कत हो सकती है। तो क्या दिक्कत होती है और कैसे इसको हैंडल करना है, ये सब चीज़ें आज के इस वीडियो में मैं क्लियर करूंगा आपको। और दोस्तों आखिर तक वीडियो में बने रहना। अभी तक भी चैनल को Subscribe नहीं किया है तो फटाफट चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक कर दे ताकि इस चैनल पर आने वाली ऐसी जानकारियाँ निरंतर और सबसे पहले आपको मिलती रहें। देखिए दोस्तों, मान लेते हैं आपका और लड़की का यानी आपकी वाइफ का दोनों का शहर अलग अलग है और देखा यही जाता है कि वो अपने शहर में जा कर के आपके ऊपर केस दर्ज कराती है। उनमें कोई maintenance का केस है, मान लेते हैं उसने maintenance का केस डाला और interim maintenance का ऑर्डर हो गया। अब ऐसा तो शायद ही किसी मामले में होता है कि interim maintenance का ऑर्डर ना हो, क्योंकि interim maintenance के टाइम पे कोर्ट कुछ भी सुनता नहीं है और अगर आप कुछ रखते भी हैं तो कोर्ट कहता है कि ट्रायल का मैटर है, तो इनिशियली कुछ ना कुछ interim maintenance आपका बांध दिया जाता है। कई बार होता है कि लड़का दूसरे शहर में है, कई बार ऐसा भी होता है कि interim maintenance का ऑर्डर का उसको पता नहीं चलता, कई बार और भी बहुत सारी टेक्निकल इश्यूज हो सकते हैं जिसकी वजह से वो पेमेंट नहीं कर पाता। यानी कि तीन महीने चार महीने हो गए उसने interim maintenance का पेमेंट नहीं किया, बट वहाँ पे ऑर्डर हो चुका था। इस केस में जो लड़की थी, लड़की ने अपनी तरफ से एक रिकवरी फाइल कर दी और रिकवरी फाइल करके उसका नोटिस समन आपके पास आया, आपको सूचना मिली, लेकिन उसके बाद भी आपने उसको सीरियसली नहीं लिया या उसके बाद भी आप वहाँ पे नहीं गए, उसके बाद भी आपने पैसा जमा नहीं किया, तो ऐसे में होगा क्या? ऐसे में आपके खिलाफ एक distress warrant जारी हो जाएगा। ये warrant आपकी maintenance अमाउंट की रिकवरी के लिए होता है। अब इस warrant को लेकर भी लोगों के मन में कई सारी दुविधाएं होती हैं कि सर अब तो मेरा warrant इशू हो गया, मेरे को पता चला है और पहले मेरे को ऑर्डर का पता ही नहीं था, या मुझे तो अभी पता चला और जैसे ही मैं देने की कोशिश करने वाला था उससे पहले ही warrant जारी हो गया। अब मैं क्या करूं? अगर मैं उस शहर में जाता हूं तो क्या मुझे कोई प्रॉब्लम आ सकती है, क्या मुझे पकड़ सकते हैं, क्या मुझे warrant कैंसिल कराना पड़ेगा, क्या मुझे बेल लेनी पड़ेगी? बहुत सारे क्वेश्चंस और क्वेरीज आप लोगों के मन में होते हैं। तो अगर ऐसा आपके साथ हो गया है कि आपने कोर्ट के किसी पर्टिकुलर ऑर्डर को कंप्लाई नहीं किया, उसकी कंप्लाइंस नहीं करी, पालना नहीं करी और आपके खिलाफ distress warrant जारी हो गया maintenance अमाउंट को लेकर के, तो देखिए इसका सीधा सा मतलब है कि अब जो अमाउंट आपका बना हुआ है वो आपको कोर्ट में उस आदेश के अनुसार जमा करवाना पड़ेगा, अपनी वाइफ को देना पड़ेगा। अब बात आती है कि साहब वो अमाउंट तो बहुत ज़्यादा है, चार लाख है, तो क्या मैं चार लाख एक साथ दे दूँ? देखिए वैसे तो जब रिकवरी सूट फाइल होता है आप वहाँ जाकर के कोर्ट के सामने अपनी समस्या, अपना जस्टिफिकेशन रख सकते हैं, आपको जवाब देने का रिटर्न में भी मौका मिलता है और आप बता सकते हैं, कोर्ट से प्रेयर कर सकते हैं कि मैं देने को रेडी हूँ, मैं इस इस तरह से दे सकता हूँ। कोर्ट जनरली उसे स्वीकार कर लेता है, लड़की को कहता है कि ठीक है दे तो रही है, तो कोई ज़्यादा आप पे कार्रवाई नहीं होती। लेकिन ऐसे केस में जहाँ कोर्ट आपको बार बार बुला रहा है, बार बार बुला रहा है, आप इग्नोर कर रहे हो, आप जा नहीं रहे हो, आप पेमेंट नहीं कर रहे हो, आपका warrant इशू हो गया, अब warrant इशू हो गया तो ये तो कंफर्म है आपको कोर्ट में अपीयर होना पड़ेगा, पैसा जमा कराना पड़ेगा। अब क्वेश्चन ये आ रहा है कि कितना पैसा, चार लाख मैं एक साथ तो दे नहीं सकता। अब क्या मैं पार्ट पेमेंट की बात कर सकता हूँ? देखिए अब ये पूरे तरीके से कोर्ट के ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि आपकी छवि बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो चुकी है, आपका warrant इशू है। अब ऐसे केस में अगर आप पार्ट पेमेंट में एक लाख रुपया वहाँ पे देते हैं तो अब ये जज साहब के बिहेवियर पर भी डिपेंड करता है कि वो किस एंगल से देखते हैं। आपकी पार्ट पेमेंट को स्वीकार करने को कर भी सकते हैं, लेकिन चूंकि चीज़ें नेगेटिव है, warrant इशू है, और कई बार ऐसा भी होता है कि आपको ये बोला जाता है सारे पैसे अभी दो, अदरवाइज आप जेल जाओ। ऐसा मेरे साथ ऑलरेडी एक मामले में हो चुका है जिस पर मैंने एक वीडियो भी बनाया था और उसमें आपको बताया था। तो ये परिस्थिति भी आपके साथ warrant के टाइम पे हो सकती है। अब दूसरी बात कि सब ठीक है, चलो मैं चार लाख रुपए जाके एक साथ जमा कर देता हूँ, तो क्या फिर मुझे बेल लेनी पड़ेगी, warrant कैंसिल कराना पड़ेगा, क्या होगा? आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। आप जब जाकर के कोर्ट में पैसा जमा करेंगे तो ऑटोमेटिक ये चीज़ ऑर्डर शीट पर आ जाएगी कि आपने ऑर्डर का कंप्लाइंस कर लिया है और वो warrant कैंसिल हो जाएगा। क्रिमिनल केसेज की तरह यहाँ पर आपको जाकर के अलग से बेल नहीं लेनी पड़ेगी, बस इतना ही है। लेकिन अगर आप पैसा जमा नहीं करते तो उस केस में जो warrant होता है उससे आपको गिरफ्तार भी किया जा सकता है और आपकी प्रॉपर्टी को अटैच करके वसूली भी की जा सकती है। इस पर अलग से रिकवरी पर भी मैंने स्पेशल वीडियो बनाया है, आप उनको भी देखकर जानकारी हासिल कर सकते हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूँ। तब तक के लिए good bye and thank you for watching. Take care.